नमस्ते गाइज़, यह न्यूज़ एसएम कॉलेज से संबंधित है। एसएम कॉलेज के छात्रों का कहाँ कॉपी मूल्यांकन होगा, तो अब चलते हैं आगे देखते हैं वीडियो। एसएम कॉलेज केंद्र पर 100 शिक्षक पार्ट थर्ड की कॉपी का करेंगे मूल्यांकन। एसएम कॉलेज जो केंद्र है वहाँ पर 100 शिक्षक पार्ट थर्ड की कॉपी का मूल्यांकन करेंगे। देखिए, एसएम कॉलेज केंद्र पर पार्ट थर्ड के कला संकाय की कॉपी पहुँच गई है। दो दिनों में तीन गाड़ियों से मारवाड़ी कॉलेज से एसएम कॉलेज केंद्र पर कॉपी भेजी गई है। मूल्यांकन का काम 26 जनवरी के बाद शुरू होगा, क्योंकि 26 जनवरी को तो आपको पता है गणतंत्र दिवस है। इस मौके पर तो कॉलेज में कोई काम नहीं होगा, तो 26 जनवरी के बाद आप लोगों का मूल्यांकन शुरू होगा। मूल्यांकन कार्य में 100 के करीब शिक्षकों को लगाया जाएगा ताकि समय पर कॉपी मूल्यांकन का काम पूरा हो सके। कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर रमन सिन्हा ने कहा कि कॉपी मूल्यांकन के काम में तेजी लाई जाएगी ताकि समय पर विश्वविद्यालय को अंक पत्र भेज सके। उन्होंने कहा कि इसके लिए अधिक से अधिक शिक्षकों को केंद्र से जोड़ा जाएगा। सामाजिक दूरी का पालन करते हुए आठ से छः कमरों में शिक्षकों को बिठाकर मूल्यांकन का काम कराया जाएगा। जानकारी हो कि मारवाड़ी कॉलेज प्रशासन ने इंटरमीडिएट परीक्षा का हवाला देकर कहा था कि मूल्यांकन कार्य इंटरमीडिएट परीक्षा के बाद ही संभव है। ऐसे में विश्वविद्यालय प्रशासन के तत्काल एसएम कॉलेज को इसकी जवाबदेही दी। एसएम कॉलेज में इस बार इंटरमीडिएट का केंद्र नहीं बनाया गया है। आप लोगों को तो पता ही है, पहले इंटरमीडिएट का इस यहाँ पर सेंटर बनाया जाता था, लेकिन इस बार एसएम कॉलेज में नहीं बनाया गया है। बीते दो सालों से यहाँ के प्रचार के विरोध की वजह से इंटरमीडिएट काउंसलिंग ने इस बार यहाँ पर केंद्र नहीं बनाया है। मूल्यांकन को लेकर पूरी तैयारी हो चुकी है। तो आप इस बार जो है यहाँ इंटर का सेंटर नहीं पड़ा है, तो टीचर सौ टीचर आएँगे और वो आप लोगों का जो है अच्छे से प्रश्न का मूल्यांकन करेंगे। आप लोगों ने जो उत्तर लिखा है। अंतिम दिन आसान प्रश्न से छात्रों के चेहरे खिले। आपको तो पता ही है स्नातक पार्ट टेन की परीक्षा कल समाप्त हो गई थी, जो कि सोमवार को अंतिम दिन दोनों पाली में विज्ञान, कॉमर्स और कला संकाय के छात्रों का सामान्य ज्ञान की परीक्षा ली गई है। एकदम उन लोगों का तो आपको तो पता ही है, एकदम क्वेश्चन बहुत इजी था, इजी से इजी था। इसमें तीस अंक का ऑब्जेक्टिव और सत्तर अंक का सब्जेक्टिव पूछा गया था, ये तो आपको पता ही है। अंतिम दिन दोनों पाली में केंद्रों पर काफ़ी भीड़ थी। सामान्य ज्ञान के प्रश्न आसान होने के कारण दोनों पाली में परीक्षा देकर निकले छात्रों के चेहरे पर खुशी थी। आप तो जानते ही हैं कि कितना बच्चे खुश थे। विज्ञान और कॉमर्स संकाय की परीक्षा देकर निकले छात्रों ने कहा कि विषय से पूछे गए सारे सवाल आसान थे, सबके चेहरे एकदम चमक रहे थे। ऑब्जेक्टिव के साथ साथ सब्जेक्टिव और मिलान करने वाले प्रश्न भी आसान थे। दूसरी पाली में कला संकाय की परीक्षा देकर निकले छात्र ललित और शिवम ने बताया कि सब्जेक्टिव में वैश्वीकरण से प्रश्न पूछे गए थे। इसके अलावा घरेलू हिंसा और उसके कारणों की व्याख्या से जुड़े प्रश्न आसान थे। इसके अलावा मिलान कराने वाले सवाल भी काफ़ी आसान थे। ऑब्जेक्टिव में भारतीय संविधान कब लागू हुआ, भारत का राष्ट्रीय पुष्प क्या है, मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियां होती है आदि प्रश्न शामिल थे। आप लोग सोच सकते हैं कितना इजी क्वेश्चन था। तो यही जानकारी आप लोगों के साथ साझा करनी थी। तो इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव और एजुकेशनल न्यूज़ पाने के लिए आप चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। आप डिस्क्रिप्शन में जाकर Telegram channel के लिंक को भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि मैं कोई भी न्यूज़ सबसे पहले Telegram channel पर ही डालता हूं, उसके बाद ही वीडियो बनाता हूं। तो आप लोग Telegram channel को अवश्य ज्वाइन करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.